हेलो स्टुडेंट आज हम लोग क्लास 10 का चैप्टर प्लेयर ओफ लिनेर एक्वेशन इन्टू वेरियेबल एक्सरसाइज 3.3 क्वेशन नमबर फर्स्ट का हम लोग 6 बनाएंगे ठीक है को फर्स्ट का 6 कैसे बनाएंगे तो हम लोग को फर्स्ट का 6 का चले देखते हैं 3x by 2 minus 5 by 3 equal to minus 2 और x by 3 plus y by 2 equal to 13 by 6 ठीक है हम लोग को इसको क्या करना है हम लोग को जो हम लोग के क्विश्चन दिया हम लोग को सब्सक्राइब से सॉल्फ करना इसको हम लोग और भी मैथड से सॉल्फ कर सकते है लेकिन हम लोग आगी देखेंगे ठीक है तो चलिए हम लोग इस को तो चलिए हम लोग क्या करेंगे इन सबसे पहले इन दोने एक्विशन को क्या करेंगे सिंपल फॉर्म में लिख लेंगे तो चलिए देखते कैसे लिखेंगे 3x divided by 2 minus 5y divided by 3 equal to minus 2 ठीक है हम लोग इसको एक बार लिख लेते चलिए इसको equation number 1 दे देते फिर equation number x by 3 plus y by 2 equal to 13 by 6 6 इसको equation 2 देते हैं तो हम लोगे आपर लिख लिखेंगे from equation 1 ठीक है equation 1 से ठीक है from equation 1 से equation 1 को लिख लेंगे 3x divided by 2 minus 5 by 5 by 3 5 by 3 equal to minus 2 ठीक हम लोग क्या करेंगे इसका LC हम लोग कितना जाएगा LC हम लोग 6 आजाएगा 2 से इसको 6 को दिवाइड करेंगे तो 3 टाइम में जाएगा 3 को multiply कर देंगे 3 से तो कितना जाएगा 9x कि 3 3 चा 9X हो जाएगा minus 3 को 3 को क्या करेंगा हम लोग लोग इसके में जब डिवाइड करेंगे कितने times में एगा 3 times में एगा ने 2 times mega 6 ठीके 2 को किसे multiply कर देंगे 5 से कितना हो जाएगा 10y equal to minus 2 ठीके आप क्या करेंगे हम लोग यह हम लोग हो जाएगा 9x minus 10y अब 6 इदर divide में equal to 2 जाएगा तो multiply में कितना हो जाएगा चलिए दर एक बड़ लिख देता हो में 9x minus 10y equal to कितना हो जाएगा 2 को 6 से multiply करेंगे तो 12 और यह minus ठीके आप चलिए हम लोग करेंगे equation number इसको हम लोग 3 देते हैं अब इसी परकार से हम लोग solve करेंगे equation 2 को ठीके आप चलिए हम पर लिख देता है from equation equation from equation 2 ठीक है आप उसको भी simple formula बनाएंगे ठीक है simple formula लिख लेंगे हम लोग x by 3 plus y by 2 equal to क्या है 13 by 6 चलिए मैं और एक बड़ी हम लिख देता हूँ आपके लिए इस page में x by 3 plus sorry y by 2 equal to कितना हो जाएगा हम लोगा 13 by 6 ही हम लोगा क्या है 2 है ठीक है 2 है हम लोगा अब LCM फिर से क्या है हम लोगा 6 आजएगा अब फिर divide कर देंगे 3 से divide करेंगे 6 को कितना times में आगगा 2 times 2 multiply करेंगdd x तो कितना आजएगा 2x ठीक है फिर плюс ठीकर इसर डू से divide देंगक कए किस को six को तो कितना times में जाएगा 3 times 3 ही को multiply कर देंग y से तो क्या जाएगा 3y, ठीक है, यहां क्या होजएगा, 13 by 6, 2x plus 3y, ठीक है, अब यहां पर क्या 6, sorry, 6 क्या, divide में equal to कुदर जाएगा, तो multiply में हो जाएगा, तो हम लोग क्या कर देंगे, यह 6 को धर भेज़ दिये, multiply में, ठीक है, अब क्या होजएगा, 2x plus, हम लोग का क्या होज हम लोग क्या करेंगे, दोनों equation में से किसी एक equation को लेंगे, और क्या करेंगे, उसे दोनों variable में से किसी एक variable का क्या करेंगे, value निकालेंगे, तो हम लोग चलिए हाँ पर लिखे देंगे, from equation, from equation 3, ठीक है, हम लोग का equation 3 क्या कर रहा है, क्या 9x minus 10y equal to minus 12, हम लोग का, equation number 3 हम ल X का value निकालेंगे, क्या से निकालेंगे, चलिए देखते हैं हम लोग, minus 12, देखें हैं यहाँ पर, 10 क्या है, 10 क्या है, minus में equal to कुधर जाएगा, तो plus में हो जाएगा, ठीक है, तो हम लोग इसको भेज देंगे, तो क्या हो जाएगा, plus में, plus 10Y, ठीक है student, आप आगे देखते हैं, आप देखें, X का value के से निकल जाएगा, minus 12 plus 10Y, आप देखें हैं यहाँ पर क्या होगा, 9 क्या है, multiply में equal to किता रहेगा, तो divide में हो जाएगा, तो X का value आगया, अब हम लोग क्या करेंगे, X का value को put कर देंगे, equation number 4 में, तो चलिए यहाँ पर लिख देंगे, putting the value of X in equation 4, ठीक है, equation 4 में हम लोग put कर देंगे, तो हम लोग put करेंगे, तो क्या जाएगा हम लोग का, सबसे पहले हम लोग equation 4 लिख ले थे, 2X plus 3Y equal to 13, अब X का value put कर देंगे, अब देगा, 2 minus 12 plus 10Y divided by 9, ठीक है, plus 3Y equal to 13, ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, देखे, multiply कर देंगे, क्या हो जाएगा, 2 को 12 से multiply करेंगे, तो minus 24 हो जाएगा, plus 2 को 10 से multiply करेंगे, तो 20 हो जाएगा, ठीक है, divided by 9 हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, 3Y equal to 13, ठीक है, हम लोग lcm ले लेंगे तो कितना जाएगा इसके नीसे कुछ नहीं है मतलब कितना है मैनस 24 24 यह दोनों सॉल्फ हो जाएगा 20 में हम लोग 27 एड करेंगे तो कितना हो जाएगा 40 47y हो जाएगा ठीक है और क्या है 9 है इधर यह डिवाइड में उकल्टी कुदर जाएगा तो मल्टिप्लाइ में हो जाएगा ठीक है अब यहां पर क्या हो जाएगा माइनस 24 प्लस 47y इक्वल टू मल्टिप्लाइ करेंगे तो 39 जे कितना हो जाएगा 1870 इसको चलिए मैं आपके लिए नेक्स्ट पेज में लिख देता हूँ तो चलिए मैंने आपके लिए इस पेज में लिख देया अब इसको क्या करेंगा लोग देखिए 47y को यहीं छोड़ देंगे और मैनस 24 क कर जाएगा तो पलस में हो जाएगा आप चलिए हमनों क्या करेंगे 47y इक्वल टू क्या हो जाएगा एड़ कर देंगे 7 और 4 कितना हो जाएगा 11 का 1 1 1 1 2 2 2 2 4 और 1 कितना आगे इतना आगे हमनों कर ठीक है तो y बराबर कितना हो जाएगा 141 divided by 47 cancel हो जाएगा 3 टैम्स में 47 47 और 47 ठीक है 141 ठीक है आप मल्टिप्लाइ करके देख सकते है ठीक है 47 को कितना आ जाएगा यह जगा 3 सते 21 2 3 4 के 12 12 13 14 ठीक है आगे इतना आपके y का वैल्यू कितना आ गया 3 हम लोग y का वैल्यू को क्या करेंगे पूट करेंगे किस में equation नंबर आप 3 में पूट करेंगे य putting the value of y in equation किस में 3 में पूट करेंगे तो हम लोग के equation 3 क्या चलिए देख लेंगे मैं आपके लिए धर लिक देता हूँ 9x-10y equal to minus 12 है ठीक है हम लोग का equation number 3 यह लिखा हुआ है ठीक है हम लोग y के place में कितना पूट कर देंगे 3 तो 9x-10y के place में 3 पूट कर देंगे equal to minus 12 ठीक है 9x रहेगा अब multiply करनेंगे तो कितना हो जाएगा हम लोगा 10 को 3 से multiply करेंगे sorry यहां पर हम लोग कुछ mistake हो रहा है sorry चलिए साही है हम लोगने equation number 3 पूट किया है कितना हो जाएगे हम लोग का हो जाएगा 30 minus 30 equal to minus 12 हम लोग का है साही है ठीक है अब आगे देखते है 9x equal to क्या हो जाएगा minus 12 ठीक है अब यह minus 30 equal to को इधर भेज देंगे तो क्या हो जाएगा plus 30 ठीक है 9x ठीक है equal to इधर कितना बचेगा हम लोग minus कर देंगा 30 में 12 minus करेंगे तो यहां पे चलिए देख लेते 30 में 12 minus करेंगे कितना बचेगे कि इसको दिया 10 में से 2 minus करेंगे त तो 8 और यहाँ पर 2 में से 1 मेंस करेंगे तो 1 ठीक यहाँ पर कितना जगा 18 X का वैल्यू किया आजएगा 18 by 9 क्योंकि 9 क्या multiple equal to गदर जाएगा तो divide में तो X का वैल्यू किया आजएगा 9109 और 92018 X का वैल्यू 2 आ गिया तो student हम लोग का इसका भी आंसर निकल गी X का वैल्यू 2 और Y का वैल्यू 3 ठीक है तो इस तरह हम लोग का जो question number 1 है exercise 3.3 question number 1 है वो क्या पूरा complete हो चुका है आगर आप लोग ने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा था आप देख सकते है तो student वीडियो पसंद आतो लाइक कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और इस चैनल को subscribe कीजिए, thank you